तो नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में कि अगर आप प्राइवेट contractor बनना चाहते हैं तो वो कैसे बनेंगे, इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए कि आप प्राइवेट contractor बनते हैं तो कौन-कौन से प्रोजेक्ट आप ले सकते हैं, इसी के बारे में हम पूरा डिटेल्स में देखने वाले फ्रेंड्स। तो अंत तक बने रहिए। खासकर आप अगर आप सिविल के स्टूडेंट हैं, डिग्री या डिप्लोमा की हैं तो वीडियो को अंत तक देखना, तो आपको कुछ न कुछ इस वीडियो से सीखने को ज़रूर मिलेगा। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि प्राइवेट contractor कैसे बने और ये प्राइवेट contractor होता क्या है। तो प्राइवेट contractor जैसे कि कोई सा भी आप पर्सनली काम कर रहे हैं, पर्सनली कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हैं, किसी बिल्डिंग से रिलेटेड, construction से रिलेटेड कोई सा भी आप अपना काम ले रहे हैं तो ये प्राइवेट contractor होता है। जैसे कि बिल्डिंग का काम आप ले रहे हैं तो आप खुद के अनुभव के हिसाब से आप काम ले रहे हैं, इसमें कोई भी डिग्री या डिप्लोमा की आवश्यकता नहीं होती है और ना ही कोई से लाइसेंस की आवश्यकता होती है। यही प्राइवेट contractor होता है। तो जैसे कि कोई से आप नाली का काम ले रहे हैं या फिर सीसी रोड का काम ले रहे हैं तो इस प्रकार से आप काम कर सकते हैं प्राइवेट contractor में। लेकिन अगर आप सिविल contractor बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लाइसेंस बनाना होता है या फिर डिग्री या डिप्लोमा है तभी आप सिविल contractor का लाइसेंस बना सकते हैं। इसके बाद में जो भी प्रोजेक्ट निकलते हैं गवर्नमेंट के तो उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उसमें उसके बाद भी आप इसमें काम कर सकते हैं। तो ये एक सिविल contractor होता है। लेकिन जो प्राइवेट contractor होता है तो उसके लिए कोई भी लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती। अपनी रिलेशन के हिसाब से, अपनी जान पहचान के हिसाब से इसमें आपको प्रोजेक्ट मिलते हैं और इसमें अनुभव होने के बाद आप जो छोटे लेवल से आप काम चालू करते हैं contractor का, तो आने वाले समय में आप धीरे-धीरे सिविल contractor बन सकते हैं, क्योंकि आपके पास अनुभव की कमी नहीं होगी, आपके पास अनुभव होगा और इसके बाद में आप सिविल contractor बन सकते हैं। क्योंकि जो बड़े-बड़े जो contractor होते हैं जो छोटे लेवल के ही काम स्टार्टिंग में करते हैं और इसके बाद में डिग्री नहीं होने के बावजूद भी वो बड़े लेवल के contractor बन जाते हैं, स्पेशल क्लास के contractor बन जाते हैं, सुपर क्लास के उनको प्रोजेक्ट मिलते हैं। क्योंकि इतनी आसानी से ये सिविल contractor नहीं बनते और इतनी आसानी से कोई से भी गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट नहीं मिलते हैं। तो आपके पास अनुभव होने की ज़्यादा आवश्यकता होती है और इसके साथ साथ आपके पास इन्वेस्टमेंट भी होना चाहिए और इसके बाद में खास मशीनरी आपके पास होना चाहिए। तो इस प्रकार से आप contractor बन सकते हैं। आगे जाके आप सिविल contractor बनना चाहते हैं तो उसके लिए आप लाइसेंस बना सकते हैं, क्योंकि अनुभव के हिसाब से आपको आठ या दस साल का आपके पास अनुभव है तो आप लाइसेंस बना सकते हैं, या फिर आप किसी ऐसे लोग से कांटेक्ट कर सकते हैं जिसके पास डिग्री होती है तो उसके लाइसेंस पर आप काम कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ये काम कर सकते हैं। तो प्राइवेट contractor से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन दी फ्रेंड्स कि प्राइवेट contractor होता क्या और इसके बाद में आप सिविल contractor कैसे बनेंगे और इसमें आप काम कैसे करें। प्राइवेट contractor का काम अगर आप करते हैं, ये बिजनेस आप स्टार्ट करते हैं तो इसमें भी बहुत सारी कंपनीज होती है जो आपको पेटी कॉन्ट्रैक्ट पे दे देती है, तो वहाँ पर भी आप काम कर सकते हैं।
जितना आप, अगर आपके पास रिलेशन है, आपके पास अनुभव है, तो आप इसमें भी बहुत अच्छे से अपने बिजनेस को उस लेवल तक ले, ले जा सकते हैं, क्योंकि बड़ी-बड़ी कंपनीज के साथ आपके पास रिलेशन हो जाएगा आने समय के हिसाब से, और इसके बाद में अच्छा इसमें प्रोजेक्ट मिलता है तो बड़ी-बड़ी कंपनीज के साथ आप काम कर सकते हैं। या फिर आपके पास इन्वेस्टमेंट ज़्यादा नहीं है तो आप labour contractor बन सकते हैं, उसका आप लाइसेंस बना सकते हैं। उसका लाइसेंस कैसे बनाते हैं labour contractor का, उसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बनाई है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। तो क्योंकि अगर आप labour contractor बनते हैं तो इसमें इन्वेस्टमेंट भी कम लगता है, पैसा भी कम लगता है, और इसमें आप इसमें अच्छा बिजनेस कर सकते हैं labour contractor से रिलेटेड। तो यही प्राइवेट contractor के अंतर्गत ही आता है labour contractor. किसी कंपनीज या फैक्ट्री को आप इसमें लेबर को सप्लाई कर सकते हैं, तो आप अच्छी अच्छी कंपनीज के साथ, बड़ी-बड़ी कंपनीज के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डील कर सकते हैं कि जितनी आवश्यकता के हिसाब से आप लेबर सप्लाई कर सकते हैं, जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से आप वहाँ पर उपलब्ध करा सकते हैं। तो ये बिजनेस भी आप कर सकते हैं। ये था फ्रेंड्स छोटा सा video private contractor civil contractor से रिलेटेड। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो contractor से रिलेटेड आपको वीडियोस मिलती रहेगी।